Hey guys, welcome back to the Optin Influencers. आज की वीडियो में मैं आप लोग को टोकन बताने वाला हूं जिसका नाम है C F X. C F X के बारे में मैं आपको चार्ट में दिखाऊंगा कि आखिर क्या ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे काफ़ी बुलिश लग रही हैं CFX में। Let's go right into this. लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया Telegram पर तो वहाँ पर भी सब्सक्राइब करो, चैनल को भी सब्सक्राइब करो। आपको जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो कहीं भी और नहीं मिलेगी, ये मेरा आपसे वादा है। सबसे पहले हम CFX में वो चीज़ देखते हैं। देखिए, अभी मैं CFX की बात कर रहा हूँ क्योंकि आने वाले दिनों में अंदर CFX की बात बहुत तगड़ी होने वाली है और लोगों को तब, तब जब रियलाइज़ होगा तो वो जब सर्च करेंगे तो मेरी वीडियो उन्हें मिलेगी और उन्हें पता चलेगा क्या उन्होंने मिस किया है। Let's see. देखिए, सबसे पहले CFX में मुझे क्लियरली डेली में छोड़ो, वीकली में, वीकली में कुछ इंटरेस्टिंग है नहीं हमारे पास, पर परपेचुअल कॉन्ट्रैक्ट वाला चार्ट मैं देख रहा हूँ CFX का, और उसमें अगर आप बाइनेंस के परपेचुअल कॉन्ट्रैक्ट में जाते हो और आप CFX को देखते हो तो आपको एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन मिलता है यहाँ पर, और ये आपको वॉल्यूम प्रोफाइल का यहाँ पर क्लस्टर दिखता है। क्लस्टर ये हमसे कहता है कि यहाँ पर भाई इस एरिया में, यानी इस एरिया में 20 सेंट से लेकर 18 सेंट, 16 सेंट, इस एरिया में कहीं ना कहीं बहुत मोटा क्लस्टर बना हुआ है जो कि यहाँ पर अच्छा खासा सपोर्ट देता आ रहा है। ठीक है, ये कौन सा एरिया था हमारा? ये जून 2023 था, ये मार्च 2023 था, और ये वाला हमारा जो है 15 जुलाई, जुलाई के अकॉर्डिंग है। ठीक है, तो यहाँ पर प्राइस का टाइम स्पेंड करना इज़ अ गुड थिंग क्योंकि ये एक अच्छा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन रहा है। लेकिन नीचे भी अभी यहाँ पर सपोर्ट है, वो मैं आपको बाद में अभी बताऊँगा, लेकिन पहले मैं आपको पर्प में एक इंटरेस्टिंग चीज़ बता देता हूँ। प्राइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आपको गिरता हुआ दिखेगा इस एरिया में भी। ठीक है, ठीक है। दूसरा प्राइस जो है यहाँ पर आप देखोगे कि कॉन्स्टेंटली उठता ही दिख रहा है, लेकिन अगर हम in the large time frame देखें, from here to here you can see that price is going up and here to here RSI is going more than that. अगर आप इस एंगल को लेते हो, ठीक है, मान लो ये थीटा है और ये जो एंगल है ये हमारा देखो, ये जितना भी है, ये मेरी पर्सनल थ्योरी जो मैंने वर्कआउट करती देखी, इसको भी मैं आरएसआई के बुलिश डाइवर्जेंस में लाता हूँ क्योंकि price is not moving as much as the RSI is indicating. ठीक, that means there can be a push to the upside. ठीक, ये हो सकता है हमारे लिए। और दूसरी चीज़ है कि सेम प्लेस पे दोबारा आना, यहाँ से यहाँ तक का आरएसआई का बुलिश डाइवर्जेंस ही कहलाया जाएगा क्योंकि प्राइस ने कुछ भी इंटरेस्टिंग किया नहीं इस एरिया में। That means कि एक बुलिश डाइवर्जेंस बना, बाउंस बना यहाँ तक, यहाँ से 23 तक का, ठीक है, लेकिन वो 23 तक का बाउंस मुझे सफिशिएंट नहीं लग रहा क्योंकि वो 50 का आरएसआई को टच करके ही करने ही आया था। नथिंग स्पेशल इन that. 50 से एक रिजेक्शन तो बनना ही था। नेक्स्ट अगर जो हमारा लेग बनता है वो मिनिमम यहाँ तक बनेगा क्योंकि हर बार ये यहाँ से लड़ता है। तो अगर ये इतना उठता है यहाँ से तो मेरे ख्याल से मुझे लगता है हम दोबारा से इस जोन में आ सकते हैं। ठीक है, और that can lead. और अगर इसका हम टॉप की बात करें आर एस आई के अकॉर्डिंग तो यहाँ तक टॉप बन सकता है 26 सेंट से 27 सेंट्स के बीच में। तो ये मेरी थ्योरी है पर्सनली कि आ, जो सी एफ एक्स है वो आने वाले दिनों के अंदर, कुछ ही दिनों के अंदर अगस्त तक या फिर अगस्त से पहले भी ये हमारा 26 सेंट से 27 सेंट्स के अकॉर्डिंग चल रहा होगा इस प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंग, ठीक। तो ये मेरा एक प्राइस प्रेडिक्शन है सी एफ एक्स को लेकर। और अब मैं आपको लेकर चलता हूँ डायरेक्टली उस चार्ट में सी एफ एक्स के, जो कि है स्पॉट का चार्ट। स्पॉट के चार्ट की बात मैं आप लोगों से बहुत पहले ही कर चुका हूँ, लेकिन मैं फिर से आप लोगों को दिखा देता हूँ कुछ चीज़ें क्लियरली। ये मेरा स्पॉट का चार्ट है, इसमें मैंने आप लोगों को बहुत पहले 19-20 का सपोर्ट बताया हुआ है। ये एस वन सपोर्ट से लिखा हुआ है, एस वन पे मैंने आप लोग को बाइंग बताई हुई है ऑलरेडी। एस वन से नीचे जाना ऊपर जाना कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एस वन जब तक एज लॉन्ग एज होल्ड हो रहा है, यहाँ पर एक डब्लू का फॉर्मेशन भी हो सकता है, हम यहाँ पर 26 तक आ सकते हैं मिनिमम टू मिनिमम। ये बात आपको याद रखनी है। तो आप जो है मेरे Twitter पर जाकर देख सकते हो अगर आपको ज़रा सा भी डाउट है। आप यहाँ पर सी एफ एक्स की पोस्ट पे जाना, जो पिन पोस्ट है हमारी, वो उस पिन पोस्ट पे जाना, वहाँ पर मैंने आपको डाला है। यहाँ पर आप देखना कि सी एफ एक्स के बारे में मैंने लास्ट टाइम आपको इस जोन में दिलाया था 16 से 14 सेंट के अकॉर्डिंग, और वहाँ पे बाइंग के बाद सी एफ एक्स कितना उठा था अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग आप देखो 28 से 35 उठ गया था, डबल ऑलमोस्ट हो गया था, ठीक है। तो ये अकॉर्डिंग पिन पोस्ट आपकी है। ये पिछला मेरा सी एफ एक्स का प्रेडिक्शन था। अगर आपको लगता है कि सी एफ एक्स वर्दी है बाय का तो आप ले सकते हो, वरना यहाँ पर कभी आप वेट कर सकते हो जो एरिया है 16 से 14 सेंट्स का, ठीक है। ये बहुत परफेक्ट एरिया है बाय का, लेकिन मुझे अभी यहाँ आने के चांसेस लग रहे हैं मान लो 25% और यहाँ से बाउंस बनने के बन रहे हैं 75%। इसलिए अगर आपको डालना है तो आप फंड भी उसी अकॉर्डिंग डिवाइड कर सकते हो। आप अपना मेजर चंक यहाँ पर लगा सकते हो और थोड़ा फंड बचा सकते हो एवरेज डाउन करने के लिए यहाँ पर। तो ये एक चीज़ है जिस तरह से आप प्ले आउट कर सकते हो इस चार्ट को, और मुझे लगता है सी एफ एक्स यहाँ से एक अच्छा बाउंस ऊपर की ओर दे सकता है to the next level of resistances, जो हमारा ये 28 से 35 है। इस चार्ट के अकॉर्डिंग 28 से 35 है, लेकिन आप देखोगे यहाँ पर 26 वाला भी एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन के बैठा हुआ है। That's it for today's C F X update. कुछ भी हमें यहाँ पर ई एम ए बैंड में इंटरेस्टिंग देखने को नहीं मिलता है। हमें ये देखने को मिलता है कि सी एफ एक्स काफ़ी दिन से बेरिश मार्केट में है। चाहे हम बात करें मई 2023 से, वहाँ से लेकर अभी तक आप देखोगे हम बेरिश ही बेरिश हैं। अभी तक कोई भी ई एम ए का रिटेस्ट हुआ नहीं। जनरली सी एफ एक्स क्या करता है, इन ई एम एस को टेस्ट करते हैं, आता है 23 सेंट्स, 21 सेंट्स और 19 सेंट्स। तो ये तीन लेवल हमारे पास रहेंगे। ये वाला लेवल सबसे इंपॉर्टेंट रहेंगे, दो, 21 सेंट्स और 23 सेंट। तो इन दो जगह पर हम आ सकते हैं। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। That's it for today's video. Thank you so much for watching this video. I will see you guys in the next video. Till then bye bye.